नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बाईपास प्रोटीन और बाईपास फैट के बारे में। किसान भाइयों, पहले हम बात कर लेते हैं बाईपास प्रोटीन के बारे में। हम जानते हैं कि लगभग 70 परसेंट तक खर्च दुधारू पशुओं के आहार पर होता है। ऐसे में यदि इनको हम बाईपास प्रोटीन आहार के रूप में दिया जाए तो इन पर होने वाला आहार के खर्च को कम कर सकते हैं। परंतु इसे पशुपालक कैसे बनाएँ और पशुपालन कब और कैसे कितनी मात्रा में खिलाएँ, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। आपने जो जुगाली करने वाले पशु, चाहे गाय, भैंस आदि, इनका पेट होता है, स्टोमच जिसे कहते हैं, वो चार भागों में बटा होता है, जैसे रूमेन, एटिकुलम, ओमेजम और एभोमेजम। ये जानवर की अपनी फिजियोलॉजी है और जुगाली करने वाली अब अपनी दाना जब गाय को खिलाते हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट भी होता है, प्रोटीन भी होता है, मिनरल विटामिन भी होते हैं, ये सारी महँगी चीज़ें खिलाते हैं। अब ये जो बाईपास प्रोटीन का जो टेक्नोलॉजी है, ये खल अपने पशु को जो खिला रहे हैं, चाहे सरसों की है, अलसी की है, मूंगफली की है, बिनौले की है, ये जानवर को प्रोटीन की आपूर्ति के लिए खिलाते हैं। नॉर्मल क्या है होता है कि जब हम लोग इन खलों का पशु आहार में मिक्स करके खिलाते हैं तो जो खल का फर फर्माटेंशन है फर्मेंटेशन है, डाइजेशन है हो, होता है, ये पशुओं का पेट रूमेन कहा जाता है, उसमें होता है। जब रूमेन में डाइजेशन होता है या फर्मेंटेशन होता है, तब इसमें जो मिलने वाली एनर्जी है, इसका लॉस या ह्रास बहुत ज़्यादा हो जाता है।
तो इस चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm video को आगे वॉच करें।
एच टी के रूप में इसको तब तक कम नहीं कर पाएँगे जब तक इसका यूजफुल उत्पादों के कार्यों में नहीं ले पाएँगे। मतलब ना तो हम एनर्जी को ग्रोथ के लिए काम में ले रहे हैं और ना ही दूध उत्पादन के लिए उपयोग में ला रहे हैं। अब हम लोगों को ये कोशिश करनी चाहिए कि प्रोटीन इतना महँगा जो है पास्ट है, पशु पशु आहार का सबसे जो एनर्जी मिलता है उसका पूरा पूरा उपयोग कर पाएँ। इसके लिए ज़रूरी है कि जो सामान्य तरीका से प्रोटीन का जो फर्मल टेंशन होता है, जो रूमेन के अंदर होता है, उसको रूमेन में फर्मल टेंशन डिग्रेड न करा के सीधे सीधे एवोमेजम या ट्रिस्टोमा जिसको कहते हैं, उसमें फर्मल्टेशन करा पाते हैं। इससे जो मिलने वाली एनर्जी है, उसे करीब 15 से 20 परसेंट तक दूध उत्पादन में वृद्धि हो जाता है। बाईपास प्रोटीन पशु को महत्व, दुग्ध उत्पादन में वृद्धि 15 से 20 परसेंट तक, बछड़े बछड़ियों की वृद्धि 30 से 40 परसेंट तक, लागत खर्च को कम कर सकते हैं। बनाने का विधि कैसे हम बाईपास प्रोटीन का फ़ीड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों तो खल जो होता है उसमें हम चार परसेंट चार परसेंट फॉर्मलिन के साथ ट्रीट करते हैं। उस खल को ट्रीट करने से पहले खल को बारीक पीसना पड़ेगा या ग्राइंड करना दिन तक एनोरोबिक कंडीशन में बंद कर देते हैं ताकि पूरी तरह से वो रसायन उपचारित होने के बाद काम कर सके। इसके उपरांत उसको निकाल के थोड़े देर हवा में रखेंगे ताकि फॉर्मलिन का गंध वो निकल जाए, उसको बाद में जानवर को खिला सकते हैं। दोस्तों, इससे क्या होगा कि जो केक है, जो खल है या खली है, समानतः रूमेन में पचती है, वो रूमेन में ना पचकर सीधे रूमेन से बाईपास ट्रिस्टोमा एवोमेजम में चली जाएगा और ज़्यादा ऊर्जा उत्पन्न करेगा। दोस्तों, एक और फार्मूला है बाईपास प्रोटीन का जो अर्थ है वह है कि जैसे गाय का पेट है जिसे रूमेन बोलते हैं, उसमें जो डाइजेस्ट हो जाता है, जैसे ऑयल केक खिलाते हैं, सरसों, राई, ग्राउंडनट, मूंगफली, तीसी, ये सब जब खिलाते हैं तब उसके पेट में जाकर डाइजेस्ट हो जाता है, मतलब पूरा अमोनिया गैस बन जाता है, जिसके कारण यूटिलाइजेशन कम हो जाता है और 20 से 30 परसेंट ही उपयोग हो पाता है, 80 परसेंट बर्बाद हो जाता है और गाय भैंस यूज नहीं कर पाती है। बाईपास प्रोटीन कैसे बनाएं विधि 500 सौ एम एल फॉर्मल्डिहाइड लेकर चार चालीस परसेंट, चार परसेंट लेकर 50 किलो सरसों का खल लेकर मिला दें। बारीक खली ग्राइंड कर दे और बोरी में बंद करके प्लास्टिक से ढक दे। अच्छा दोस्तों, 50 किलो सरसों के खल में ज़मीन पर रखें, उसे फॉर्मल्डिहाइड मिलाएँ 500 ml। मिलाने के बाद सात दिन बोरी को बंद रखना है। सात दिन बंद रखने के बाद प्रोटीन में एमिनो एसिड होता है जो प्रोटेक्ट हो जाएगा, जो उसको बिहाइंड बाइंड कर देगा, जो रूमेन में जाकर डाइजेस्ट नहीं होगा और आंत में जाकर डाइजेस्ट होगा। गाय का दूध बढ़ेगा और बाछा बाछी के विकास में सहायक सिद्ध होगा। ग्रोथ दर भी बढ़ेगा। 500 ग्राम डेली निकालना है और गाय को देना है सुबह और शाम। फिर बोरी को बंद करके रख देना है ताकि उसमें हवा ना लग सके। दोस्तों, बाईपास फैट के बारे में अब हम आपको जानकारी देंगे। बाईपास फैट क्या होता है कि बाईपास फैट जानवरों को जैसे हम कभी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा घी खिला देते हैं या तेल पिला देते हैं, जिससे उसका पेट गड़बड़ हो जाता है, उसका डाइजेशन का क्रिया रुक जाए, फिर परफॉर्मेंस में कमी आ जाती है और आपको दूध नहीं दे पाएगी। और <clears throat> दोस्तों, जो हम बता रहे हैं, एक ऐसा फैट है जो आपको प्रोटेक्ट कर देगा, जिसको हम बाइंड कर दे तो फैट हमको 10 परसेंट तक खिला सकते हैं। नॉर्मल हम चार से पाँच परसेंट ही गाय को फैट खिलाते हैं, इससे ज़्यादा खिलाने पे उसको अपच या जो है डायरिया की शिकायत आती है। इससे ज़्यादा फैट नहीं खिलाते हैं, लेकिन हम प्रोटेक्ट करने के बाद हम 10 परसेंट खिला देंगे तो ये प्रोटेक्ट जब तक जब हो जाएगा तब तब वो आपको गाय का दूध और साथ साथ जो काफ बछड़े का।